Hello everyone, welcome back to our channel LearnYogi. Today I am going to tell you a story about Lohri. So let's start. Lohri पौष माह की अंतिम रात को एवं मकर संक्रांति की सुबह तक मनाया जाता है। यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस साल दो हज़ार तेईस में यह त्यौहार चौदह जनवरी को मनाया जाएगा। त्यौहार भारत देश की शान है। हर एक प्रांत के अपने कुछ विशेष त्यौहार हैं। इनमें से एक है Lohri. Lohri पंजाब प्रांत के मुख्य त्योहारों में से एक है, जिन्हें पंजाबी बड़े शोर जोरों शोरों से मनाते हैं। Lohri की धूम कई दिनों पहले से ही शुरू हो जाती है। यह समय देश के हर हिस्से में अलग अलग नाम से त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे मध्य भारत में मकर संक्रांति, दक्षिण भारत में पोंगल का त्यौहार एवं काइट फेस्टिवल भी देश के कई हिस्सों में मनाया जाता है। मुख्यतः यह सभी त्यौहार परिवारजनों के साथ मिलजुल कर मनाए जाते हैं, जो आपसी बैर को ख़त्म करते हैं। पुराणों के आधार पर इसे Sati के त्याग के रूप में प्रतिवर्ष याद करके मनाया जाता है। कथानुसार जब प्रजापति दक्ष ने अपनी पुत्री Sati के पति महादेव शिव का तिरस्कार किया था और अपने जामाता को यज्ञ में शामिल ना करने से उन मनाया जाता है और इसी कारण घर की विवाहित बेटी को इस दिन तोहफे दिए जाते हैं और भोजन पर आमंत्रण कर उसका मान सम्मान किया जाता है। इसी खुशी में श्रृंगार का सामान सभी विवाहित महिलाओं को बांटा जाता है। Lohri के पीछे एक ऐतिहासिक कथा भी है, जिसे dulla bhatti के नाम से जाना जाता है। यह कथा अकबर के शासनकाल की है। उन दिनों dulla bhatti पंजाब प्रांत का सरदार था। उसे पंजाब इसे पंजाब का नायक कहा जाता था। उन दिनों संदलबाद नामक एक जगह, जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है, वहाँ लड़कियों की बाजारी होती थी। तब dulla bhatti ने इसका विरोध किया और लड़कियों को सम्मानपूर्वक इस दुष्कर्म से बचाया और उनकी शादी करवाकर उन्हें सम्मानित जीवन दिया। इस विजय के दिन को Lohri के गीतों में गाया जाता है और dulla bhatti को याद किया जाता है। इन्हीं पुराने।
Thank you for watching. Don't forget to subscribe. For more update, press the bell icon, like, share and comment down.